बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel Ayeshasworld. आज मैं बना रही हूँ आलू के Cutlets जो बहुत नरम, ख़स्ता और डिलीशियस बनेंगे, जिनको आप टू से थ्री वीक्स के लिए फ्रीज़ भी कर सकते हैं। और Cutlets मोस्टली राइस के साथ खाए जाते हैं, लेकिन इनको आप रोटी और सालन के साथ भी खा सकते हैं, ये आपकी अपनी चॉइस है। तो चलिए चलते हैं रेसिपी की तरफ। जी व्यूअर्स, सबसे पहले मैंने आलूओं को बॉईल कर लिया और उन्हें पील ऑफ कर लिया। आलू मैंने तकरीबन वन के जी लिए थे। आलूओं में आप हल्का सा नमक डाल के इनको बॉईल कीजिए ताकि उनके अंदर नमक रच बस जाए, और जब आप Cutlets में डालेंगे तो बहुत रीज़नेबल डालिएगा क्योंकि आप ऑलरेडी नमक डाल चुके होंगे। जी, अब हमने इसमें प्याज ऐड कर दिया है। प्याज मैंने बहुत बारीक बारीक काट लिया था और ये मैंने लिया है एक अदद प्याज और साथ में हरा धनिया जिसको मैंने कट कर लिया वॉश करके। अब मैं इसमें ऐड करूँगी मसाले। सबसे पहले मैं हस्ब ज़रूरत नमक ऐड किया है। नमक ऐड करने के बाद मैंने टू टेबलस्पून काली मिर्च ऐड की है। इसके बाद आप वन टेबलस्पून अनारदाना पाउडर इसमें ऐड करेंगे और वन फोर्थ टीस्पून लाल मिर्च। लाल मिर्च का हमने हल्का सा इसमें टेस्ट देना है। और साथ ही मैंने इसमें ऐड कर दिया वन टेबलस्पून सूखा धनिया पाउडर। जी व्यूअर्स, मसाले तो मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। अब हम इसको बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सारे मसाले यकजा हो जाएं। और ये देखें, ये बिल्कुल मिक्स हो चुका है। आप इसको लास्ट में एक बार टेस्ट कर लीजिएगा। टेस्ट करना इसलिए ज़रूरी है ताकि कोई कमी पेशी रह गई हो मसाले में या नमक में तो वो हम ऐड कर सकें। और ये देखें, मैंने इनकी टिक्कियाँ बना ली हैं और अब मैं इनको टू से थ्री वीक्स के लिए फ़्रीज़ कर दूँगी फ्रीज़र में। और फिर जब नीड हो हम इसे निकालें, इसको अंडा लगाएं और इसको अच्छे से फ्राई कर लें। और यकीन जानिए ये इतना आसान और झटपट से बनने वाली रेसिपी है। और स्पेशली जब लेज़ी टाइम हो, तब उठने का दिल नहीं चाह रहा हो, तो इस ये बहुत हेल्पफुल है हमारे लिए। टिक्कियाँ तो एक साइड पर बन चुकी हैं। अब मैंने अंडा लिया जिसको मैंने फेंट लिया है। अब सिंपल मैं इसके अंदर इसको डिप करूँगी और इसको फ्राई कर लूँगी। नमक अगर आपने टिक्कियों में पूरा पूरा रखा है तो आप फिर अंडे के साथ नमक और काली मिर्च नहीं उसके अंदर ऐड करेंगी। लेकिन अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपकी टिक्कियों में नमक और काली मिर्च कम है तो जब आप अंडा फेंटेंगे तो आप उसमें हाफ़ टी स्पून नमक और हाफ़ टी स्पून काली मिर्च ऐड करके इसको फ्राई कर सकते हैं। इससे इसके टेस्ट में कमी आएगी और जो भी कमी पेशी होगी वो भी पूरी हो जाएगी।
और ये दोनों तरफ से लाइट गोल्डन हो जाएंगे तो इसका मतलब ये है कि ये बिल्कुल पक चुके हैं। जी व्यूवर्स, बिल्कुल रेसिपी मेरी रेडी हो चुकी है। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत इजी और बहुत डिलीशियस है। ये बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत पसंद आती है। और जैसे कि मैंने आपको बताया, ये हमारे मुश्किल वक्त में हमारा बहुत साथ देती है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरी इस वीडियो को अपने सारे फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। साथ साथ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। और दुआओं में याद रखिएगा और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।